Hi guys, welcome to your spoken English class. मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई ज़बरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है आज की क्लास? आज की क्लास होने वाली है सबसे महत्वपूर्ण शब्दों पर बेस्ड। जी हाँ, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट शब्द हैं जिनका इस्तेमाल आपको करना है या आपको करना पड़ेगा, ऐसे कह, कह सकते हैं अंग्रेजी बोलते वक्त। जी हाँ, इनके बिना आप अंग्रेजी नहीं बोल सकते। तो कौन से हैं वो महत्वपूर्ण शब्द, कौन से हैं वो इंपॉर्टेंट वर्ड्स जिनका जानना आपको बेहद बेहद ज़रूरी है ताकि आप अंग्रेजी आराम से फ्लुएंटली बोल सकें। क्लियर? चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जान लेते हैं ऐसे वो कौन से शब्द हैं। तो उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, तो करना क्या है आपको? आपको करना है इस चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपकी हमारी जब भी कोई क्लास आए आपकी कोई क्लास मिस ना हो जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए। हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास, इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जान लेते हैं कौन से हैं वो शब्द। सबसे पहला शब्द है इज. जी हाँ, तो अंग्रेजी बोलते वक्त इज का प्रयोग तो हम लोग कितना करते ही हैं, करते हैं ना। तो अगर हमें पता चल जाए कि इसका मतलब क्या है और अगर किसी वाक्य में उसका इस्तेमाल हो रहा है तो कैसे होगा, ये अगर पता चल जाए तब तो परेशानी खत्म है ना। तो इसका मतलब होता है है। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है है। तो सीधे तौर पे बात क्या आती है कि किसी भी अगर हिंदी वाक्य में है का इस्तेमाल हो रहा है तो उस वाक्य में क्या दिखेगा आपको? इस दिखेगा। क्लियर? यहां तक बात बिल्कुल समझ आ गई। लेकिन क्या सारे जहां पे भी है दिख रहा है वहां पे इसका इस्तेमाल होगा? तो मैं बता दूं, इसका इस्तेमाल जो है वो सिर्फ और सिर्फ ही, she, it और किसी भी नाम वाले वाक्य के साथ होगा। जैसे आपको इसका इस्तेमाल किसके किसके साथ देखने को मिलेगा? जैसे he is, she is, it is, या कोई भी नाम ले लेते हैं रोहन, रोहन इज, इसके साथ आपको देखने को मिलेगा। और इसके दो प्रयोग होते हैं, दोनों प्रयोग जानेंगे, दोनों प्रयोगों पे बेस्ड एग्जाम्पल्स भी जानेंगे। चलिए जान लेते हैं पहला example. He is a businessman, वह एक व्यापारी है। He is a businessman, वह एक व्यापारी है। He is a businessman.
बढ़ते हैं आगे। अगला प्रयोग हो रहा है कॉन्टिन्यूअस में, ठीक है। He is eating, वह खा रहा है। आप एक कंटिन्यू प्रक्रिया की बात कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। He is eating, वह खा रहा है। He is eating. Clear है? बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द है am, A M am. Use सिर्फ और सिर्फ आई के साथ होगा, ध्यान रखिए। एम का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ आई के साथ होगा, जैसे I am. Clear? दो प्रयोग होते हैं, चलिए जान लेते हैं दोनों प्रयोग। I am a teacher, I am a teacher, मैं एक शिक्षक हूं। दिख रहा है आपको यहाँ पे हूं का प्रयोग। I am a teacher, मैं एक शिक्षक हूं। ये हो गया पहला प्रयोग। अगला प्रयोग होगा कॉन्टिन्यूअस में, जब कोई वाक्य आप वाक्य आप कॉन्टिन्यूअस में बोल रहे हैं। मैं पढ़ रहा हूं, I am studying. आप अभी भी पढ़ रहे हैं, है ना। I am studying, मैं पढ़ रहा हूं, I am studying. Clear है? बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द है are, A R E are. मतलब क्या होता है जान लीजिए। मतलब होता है हैं। मतलब क्या होता है? हैं। दो प्रयोग होते हैं, लेकिन समझने वाली बात है इस्तेमाल किसके साथ होता है। इस्तेमाल होता है वी, दे और यू के साथ। कैसे होगा? जैसे we are, they are, you are. आपको वाक्यों में ऐसे देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। We are studying, हम लोग पढ़ रहे हैं। We are studying, हम लोग पढ़ रहे हैं। We are studying. Clear है? बढ़ते हैं आगे। We are doctors, ये अगला प्रयोग है। We are doctors, हम लोग चिकित्सक हैं। We are doctors, हम लोग डॉक्टर्स हैं या हम लोग चिकित्सक हैं। We are doctors. Clear है? बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द हमारे पास है was, W A S, was. क्या पढ़ते हैं इसको? वॉज। मतलब क्या होता है जान लीजिए। मतलब होता है था या थी। ये दोनों मतलब होते हैं इसके। दो तरह के प्रयोग होते हैं, प्रयोग मैं आगे बताऊंगी, पर उसके पहले जान लीजिए कि वॉज का जो प्रयोग है आपको करना किनके किनके साथ है। इसका प्रयोग होगा आई के साथ, ही, she, it और किसी भी नाम के साथ। क्या दिखेगा आपको? I was, he was, she was, it was, और कोई भी नाम ले लेते हैं, मानसी, मानसी वॉज। क्लियर है? चलिए इस्तेमाल देखते हैं। I was a businessman, मैं एक व्यापारी था। देखा आपने यहाँ पे वॉज लगा हुआ है तो था लग गया। I was a businessman, मैं एक व्यापारी था। I was a businessman. I was running, मैं दौड़ रहा था। I was running, मैं दौड़ रहा था। I was running, था लग गया, वॉज लग गया। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द है were, W E R E, were. इसको क्या पढ़ते हैं? वर। मतलब होता है थे या थी, यानी कि किसी भी हिंदी वाक्य के अंत में अगर आपको दिख जाए थे या थी तो आप उस वाक्य में आराम से वर का इस्तेमाल कर सकते हैं। पर पता कैसे चलेगा कि वॉज लगेगा या वर लगेगा? बिल्कुल पता चलेगा, क्योंकि वॉज का इस्तेमाल तो बता दिया, वर का इस्तेमाल आप सिर्फ you, we और दे के साथ ही करेंगे। जैसे you were, we were, they were. Clear है? चलिए एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। We were playing, हम लोग खेल रहे थे। We were playing, हम खेल रहे थे या हम लोग खेल रहे थे। क्लियर है? We were playing. बढ़ते हैं आगे, अगला एग्जाम्पल, we were businessman, हम लोग व्यापारी थे। We were businessman, हम लोग व्यापारी थे। We were businessman. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द है हमारे पास will, W I double L, will. मतलब क्या होता है विल का? मतलब होता है गा गे गी। मतलब क्या होता है? गा गे गी। यानी कि किसी भी वाक्य के अंत में अगर आपको दिख जाए गा गे गी तो उस वाक्य में ये श्योर है कि विल का उपयोग होगा। किसका उपयोग होगा? विल का उपयोग होगा। क्या दिखना चाहिए? गा गे गी। इस्तेमाल किसके साथ होता है ये जान लीजिए, क्योंकि ये बेहद जरूरी है। इसको जाने बिना इस्तेमाल कैसे करेंगे, है ना? तो विल का प्रयोग जो है वो सारे सब्जेक्ट्स के साथ होगा। कैसे? आई के साथ होगा, he, she, it, name, you, we, they, इन सब के साथ विल का प्रयोग होगा। क्लियर है? कैसा दिखेगा आपको वाक्य? I will, he will, she will, it will. नाम ले लेते हैं कोई भी, Rohit, Rohit will, you will, we will, they will, ऐसे दिखेगा आपको। क्लियर है? चलिए अब एग्जाम्पल्स देखते हैं।
He will study, वह पढ़ाई करेगा। He will study, वह पढ़ाई करेगा। He will study. Clear है? बढ़ते हैं आगे, अगला example, he will be studying, वह स्टडी कर रहा होगा। He will be studying, वह स्टडी यानी कि पढ़ाई कर रहा होगा। He will be studying. Clear है? बढ़ते हैं आगे। He will have studied, वह पढ़ चुका होगा। He will have studied, वह पढ़ चुका होगा। He will have studied. Clear है? बढ़ते हैं आगे, अगला शब्द देख लेते हैं। अगला शब्द हमारे पास है can. Can का मतलब क्या होता है? कैन का मतलब होता है सकता है, सकती है। कैन का मतलब क्या होता है? सकता है, सकती है, सकते हैं, सकता हूं। कब? जब वाक्य का मतलब यानी कि वाक्य का जो मतलब निकल के आ रहा है वो कैसा है? आपकी क्षमता दिखाने वाला है, आपकी एबिलिटी दिखाने वाला है, तब आप कैन का इस्तेमाल करेंगे। एग्जाम्पल देखिए, we can do this, हम लोग यह कर सकते हैं या हम लोग ये कर सकते हैं। We can do this. इस जब आप ये वाक्य बोलते हैं तो आपका आशय क्या होता है, आपका मतलब क्या होता है? आप अपनी क्षमता बताते हैं, आप बताते हैं कि हाँ हम लोग ये कर सकते हैं। पर जानने वाली बात अब यह है कि कैन का इस्तेमाल जो है वो होगा किसके किसके साथ। कैन का इस्तेमाल सारे सब्जेक्ट्स के साथ होगा। I, you, we, they, he, she, it और किसी भी नाम के साथ। I can, you can, we can, they can, he can, she can, it can, और कोई भी नाम ले लेते हैं, रोहित, रोहित can. Clear है? बढ़ते हैं आगे। मे, अगला शब्द है हमारे पास मे। मे का मतलब क्या होता है? मे का मतलब भी होता है सकता है, सकती है, सकते हैं, सकता हूं। पर आपके मन में अब ये सवाल आएगा तो भाई कैन और मे में क्या फर्क है? Can use करें या मे यूज करें, क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है, अच्छे से फर्क पड़ता है। रीजन जानिए। कैन जहां आपकी एबिलिटी को दिखाता है यानी कि आपकी क्षमता को दिखाता है, मे जो है आपके परमिशन मांगने के तरीके को दिखाता है, यानी कि आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आप परमिशन मांग रहे हैं, अनुग्रह कर रहे हैं, आग्रह कर रहे हैं। क्लियर? तो देख रहे हैं कितना बड़ा फर्क है यहाँ पे कैन और मे में। तो मे का इस्तेमाल किस किस वाक्य के साथ करेंगे? जिस वाक्य में आपका आशय होगा, आपका मतलब होगा अनुग्रह करना, है ना, रिक्वेस्ट करना, परमिशन मांगना। May I help you, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? May I help you, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? आप पूछ रहे हैं सामने से, परमिशन मांग रहे हैं सामने वाले से। क्लियर है? इस्तेमाल किसके साथ होगा? इस्तेमाल सारे सब्जेक्ट्स के साथ हो जाएगा। I, you, we, they, he, she, it और नाम। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। Could, C O U L D, Could मतलब क्या होता है? मतलब होता है सका, सकी, सके, या तो फिर सकता था, सकते थे, सकती थी। क्लियर? Could का मतलब क्लियर हो गया। समझिए, कुड जो है वो क्या है? वो कैन का पास्ट है। कुड जो है वो कैन का पास्ट है। तो कैन क्या दिखाता है भैया? एबिलिटी दिखाता है, क्षमता दिखाता है। तो कुड क्या दिखाएगा? एबिलिटी दिखाएगा, क्षमता दिखाएगा। क्लियर? किसके साथ इस्तेमाल होगा? सारे सब्जेक्ट्स के साथ इस्तेमाल होगा। I, you, we, they, he, she, it और किसी भी नाम के साथ। क्लियर है? चलिए एग्जाम्पल देखेंगे। I could not do it, मैं यह नहीं कर सका। I could not do it, मैं यह नहीं कर सका। I could not do it. आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द है have. H A V E, have. मतलब क्या होता है? मतलब होता है पास है। मतलब क्या होता है? पास है। और इस्तेमाल किसके साथ होगा? आई, यू, वी, दे। जी हाँ, इन्हीं के साथ इस्तेमाल होगा। एग्जाम्पल देखिए, I have a book, मेरे पास एक बुक है। I have a book, मेरे पास एक बुक है। I have a book, देख रहे हैं, पास है, हैव का इस्तेमाल हुआ है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। हैव जो है वो helping verb के रूप में भी प्रयोग होता है। किसके रूप में प्रयोग होता है? helping verb के रूप में, जहां पे उसका शाब्दिक एग्जैक्टली कोई अर्थ नहीं होता है। कैसे इस्तेमाल करेंगे देखिए। You have studied, आप पढ़ाई कर चुके हैं। अब आप बताइए इस वाक्य में हैव का कहीं आपको दिख रहा है शाब्दिक अर्थ? नहीं ना। तो यहाँ पे ये क्या काम कर रहा है? ये helping verb यानी कि सहायक क्रिया के रूप में काम कर रहा है। सहायक क्रिया के रूप में जब काम करेगा हैव, तब भी वो आई, you, we और दे के साथ ही इस्तेमाल होगा। क्लियर है यहां तक? ठीक है। You have studied, आप पढ़ाई कर चुके हैं। क्लियर? बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द है हैज, एच ए एस, पढ़ते हैं इसको हैज। मतलब क्या होता है? मतलब होता है पास है। तो फिर हैव और हैज में क्या अंतर हुआ? बिल्कुल अंतर हुआ। अंतर हुआ सब्जेक्ट्स का, किसके साथ इस्तेमाल होगा इसका अंतर हुआ। हैज जो है आपका सिर्फ और सिर्फ ही, she, it और किसी भी नाम के साथ इस्तेमाल होगा। कैसे? He has, she has, it has, कोई भी नाम ले लीजिए, रिया, रिया हैज, इसी के साथ इस्तेमाल होगा हैज, मतलब हो जाएगा वही पास है। एग्जाम्पल देखते हैं चलिए। He has a car, उसके पास एक कार है। He has a car, उसके पास एक कार है। He has a car. Clear है? बढ़ते हैं आगे। हैज भी जो है helping verb के रूप में आराम से इस्तेमाल होता है। helping verb मतलब सहायक क्रिया के रूप में इस्तेमाल होता है। क्लियर? तो कैसे, किसके किसके साथ इस्तेमाल होगा? ही, she, it और किसी भी नाम के साथ इस्तेमाल होगा। क्लियर है?
He has studied, उसने पढ़ाई कर ली है। He has studied, उसने पढ़ाई कर ली है। He has studied. Clear? बढ़ते हैं आगे। Had, H A D, had मतलब क्या होता है? मतलब होता है पास था। मतलब होता है पास था। होते हैं इसके दो प्रयोग, एक मेन वर्ब के जैसा, मेन वर्ब यानी कि मुख्य क्रिया के जैसा। कैसे, चलिए देखते हैं। इस्तेमाल होगा I, you, we, they, he, she, it और किसी भी नाम के साथ, मतलब ये सारे सब्जेक्ट्स के साथ काम करेगा। ठीक है। They had a car, उनके पास एक कार था। They had a car, उनके पास एक कार था। They had a car. बढ़ते हैं आगे और इस्तेमाल देखते हैं अब helping verb के रूप में, यानी कि सहायक क्रिया के रूप में, जहां पे शाब्दिक अर्थ नहीं मिलेगा, helping verb यानी कि सहायक क्रिया के रूप में काम करेगा। कैसे? He had studied, वह पढ़ाई कर चुका था। He had studied, वह पढ़ाई कर चुका था। He had studied. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द है must, M U S T, must. Must का मतलब क्या होता है? मस्ट का मतलब होता है जरूर चाहिए। मस्ट का मतलब होता है जरूर चाहिए। इस्तेमाल होगा सारे के सारे सब्जेक्ट्स के साथ, I, you, we, they, he, she, it और किसी भी नाम के साथ। इस्तेमाल कैसे करेंगे देखिए। You must study, आपको जरूर पढ़ाई करनी चाहिए। You must study, आपको जरूर पढ़ाई करनी चाहिए। You must study. Clear है? सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको बुक्स चाहिए इन सारे कोर्सेज के ऊपर बेस्ड तो डेफिनेटली हमारे पास अवेलेबल है। आप बिल्कुल इस नंबर पर व्हाट्सएप करके अपने लिए बुक्स के बारे में इंक्वायरी कर सकते हैं, पेड कोर्सेज के बारे में इंक्वायरी कर सकते हैं और हाँ, फ्री कोर्सेज के बारे में भी इंक्वायरी कर सकते हैं। क्लियर? ये है हमारी फ्री कोर्स जिसका नाम है साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोले, यानी कि speak English in six point five hours, जिसके लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करके इस कोर्स को अपने मोबाइल पे मंगवा सकते हैं अभी के अभी। और साथ ही साथ इसी पे बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। कैसे? इसी नंबर पर व्हाट्सएप करके लिखिए, भेजिए, साढ़े छह घंटे वाली कोर्स की मुझे ई बुक भी चाहिए। क्लियर? इस कोर्स में sixty plus free video lectures आपको मिल जाते हैं। तो भाई इंग्लिश सीखने से रोका किसने है? जल्दी से ये फ्री कोर्स मंगवाइए अपने लिए और सीख लीजिए अंग्रेजी। क्लियर? इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। ये प्रीमियम कोर्स है, व्हाट्सएप पे आपकी सहूलियत के हिसाब से आपको कराया जाता है ताकि आपके जो है दिनचर्या के काम आपकी अंग्रेजी सीखने में बिल्कुल बिल्कुल बाधा ना बने। बिल्कुल आप इस नंबर पर इंक्वायरी करके पता कर सकते हैं।
व्हाट्सएप करके इंक्वायरी करके पता कर सकते हैं कि आखिर इस कोर्स में मिलेगा क्या आपको, होमवर्क कैसे मिलेगा, रूटीन कैसी है, डाउट अगर आपको हुआ तो कैसे डाउट क्लियर होगा, ये सारी चीज़ें। और दूसरी चीज़ ये सबसे ज़रूरी कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। इसके साथ ही ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स, यानी कि ग्रामर की बेसिक वाली कोर्स। जी हाँ, वही वाली कोर्स, वही बेसिक वाली कोर्स जिसके लिए हम सब इंतजार करते हैं। तो बिल्कुल लीजिए, ये ग्रामर की बेसिक वाली कोर्स आ गई है। बच्चे बहुत रिक्वेस्ट करते हैं कि बेसिक वाली कोर्स चाहिए, Zero लेवल से सीखना है, तो बिल्कुल ये वही वाली कोर्स है, Zero लेवल से ही सिखाने वाली कोर्स है ये, जिसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। बिल्कुल Zero से आपके ग्रामर की यहाँ पे बेसिक्स की शुरुआत करी जाती है, आपको सिखाया जाता है और आपको बना दिया जाता है एडवांस ग्रामर सीखने के लिए पूरी पूरी तरीके से तैयार। तो जल्दी से इंक्वायरी कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। और अगर आपके घर में बच्चे हैं तो आपको पता होगा कि बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अब ये आसान है क्योंकि हमारे पास है basic English grammar for kids, यानी कि जिसमें ये कोर्स है साइकोलॉजिकली डिजाइंड, यानी कि बच्चों की साइकोलॉजिकली डिजाइंड बच्चों के लिए किया गया है इसको, जिसमें बच्चे जो हैं खेल खेल में ग्रामर सीख जाते हैं, ज़्यादा देर पढ़ते हैं, रिटेंशन उनका बना रहता है ज़्यादा देर तक, तो वो आराम से सीख जाते हैं ग्रामर को, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं लगता, तो उन्हें मज़ा आता है खेल खेल में पढ़ाई करने में। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। और ये है basic English grammar and writing for school. तो अगर आप स्कूल जाते हैं या आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो ग्रामर में और राइटिंग सेक्शन में और अगर आपको दिक्कत आती है तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसमें आपकी राइटिंग सेक्शन यानी कि essay writing, debate writing, letter writing, notice writing, ये सारी चीज़ें इसमें आपको कराई जाती हैं, यानी कि राइटिंग का पूरा का पूरा सिलेबस आपको कवर कराया जाता है। बेसिकली राइटिंग सेक्शन में लिखते कैसे हैं ये बताया जाता है, साथ ही साथ ग्रामर कराया जाता है, क्योंकि राइटिंग जब भी आप करें ग्रामर का हाथ आपको नहीं छोड़ना है, नहीं तो फिर नंबर कैसे मिलेंगे, है ना। तो ग्रामर उसके लिए पहले बेहद ज़रूरी है, तो ग्रामर कराया जाता है, फिर राइटिंग भी कराई जाती है और आपकी ओवरऑल प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। जल्दी से इंक्वायरी कर लीजिए इस नंबर पर कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जो किसी भी ऐसे किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसमें आपकी इंग्लिश की सिलेबस पूरी कवर कराई जाती है, चाहे वो आर सी हो यानी कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, चाहे vocabulary हो यानी कि जितने भी वर्ड्स आते हैं एग्जाम में, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, ये सारी चीज़ें कराई जाती हैं। साथ ही साथ इस पे आपको कराया जाता है ग्रामर, बेसिक वाला, एडवांस वाला दोनों, ताकि बेसिक से जो है आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएं और एडवांस की वजह से आप क्वेश्चंस बना पाएं। साथ ही साथ बेस्ड क्वेश्चंस भी, बेसिक एडवांस दोनों। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। इंक्वायरी करते वक्त बस ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में लगभग बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। Clear? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.